दोस्तों आज हम आपको एक ऐसा सच बताने जा रहे हैं जिसको देखने के बाद आपके पैरोतले मिट्टी खिसक जाएगी वो क्या है जो बजार से आप चीनी खरीदते हो यह चीनी है इसका बेट दो किलो है इस चीने में एक ऐसी चीज मिलाई गई है जो आप इसका जो कि गरम पानी में घुल जाते हैं और ठंडे पानी में घुलते नहीं है वह मैं आपको प्रेटिकल करके बताते हैं इसमें क्या है आपके सामने चीनी रखी हुई है चीनी मैंने लेखिशर मैंने इसमें चीनी ली एक छोटे से छोटा ग्लास है कांच का ज्यादा बढ़ा अब इसमें क्या करते हैं हम इसमें थोड़ा पानी डालते हैं देखिए इसको पानी में घुलते हैं इसमें पानी डाला है मैंने और इसको पानी मैंने चीनी को घुला आपके सामने दिखा रहा हो किस तरह प्लास्टिक के छोटे-छोटे कड़ हमारे इस चीनी से निकल कर भार आते हैं ये प्लास्टिक के कड़ इतने खतरनाक हैं कि आपके सरीर में कैंसर जैसी बीमारियां पैदा कर सकते हैं सभी फ्रेंड्स से रुप्रेस्ट है निवेधन है कि इस मैसिज को देखने के बाद अपने सभी गुरुप में इसको आप भेजें ताकि लोगों के पास ये मैसिज पहुंच सके देखिये मैने इसमें पानी को थोड़ा कम कर रहा हूं ताकि अच्छी तरह से गुल सके और भी मैं इसको पुदे घोल रहा हूँ जैसा कि आप इसमें देख रहे हैं मैं इसको गुल रहा हूं और ये प्लास्टिक के कड़ हैं ये ठंडे पानी में घोलते नहीं है जबकि चीनी को देखो घोल चुकी है ठंडे पानी में और ये नहीं घोलते हैं ये प्लास्टिक के कड़ के जो आप चाय बनाते हैं तो ये गरम पानी में कड दिखाते कितने हैं इस प्लास्टिक के डिख रहे हैं यह देख रहे हैं अभी प्लास्टिक की प्लास्टिक के किस तरह चीनी में यह प्लास्टिक कड मिलाए जाते हैं ताकि चीनी का बजन बढ़ जाए और देखिए यह सारे प्लास्टिक के कड हैं यह मैंने थोड़ी चीनी ली थी उसमें इतने निकले हुए हैं और जब मैं पूरी दोकलो चीनी को भोलूँगा तो इसमें कितने निकले देखेंगे आप इसका अंदाज नहीं लगा सकते हैं जैसे कि मैंने एक गलास पानी में घोल के देखा था तो इस सब देखो प्लास्टिक के कड़ देख रहे हैं आपको सामदी इस सारे प्लास्टिक के कड़ हैं यह आपके शरीव में बहुत खतरनाक बीमारी पैदा कर तो सभी दोस्तों से निवेदन है कि इस मैसिज को सभी के पास पहुँचाएं और ताकि लोग जाकरत हो जाएं देखिए सर फिर आपको दिखाते हैं एक बार के लिए सब प्लास्टिक के कड़ आपको देख रहे हैं यह सब प्लास्टिक के कड़ हैं इस सारे देखिए आप सर यह घुले नहीं है इनको आप दवाएंगे दातों से दवाएंगे तो फूटेंगे नहीं कैसे भी दवाओ इन इस तरह प्रक्टिकल करके देखें कि मुलावट तो नहीं है इस पानी को बेर्थ ना जाने दें इस पानी को बचा लें ताकि आपके किसी काम में आ जाए मैं तो यहां पर बेर्थ मैंने बहा दिया आए ओके सर इतना ही बताना चाहूंगा धन्यवाद